जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। दोस्तों, बात कर रहे हैं वृश्चिक राशि के जून 2022 प्रेम, वैवाहिक और पारिवारिक जीवन के बारे में। इस महीने में ग्रहों की क्या स्थिति रहेगी और उसका आपके प्रेम जीवन पर, वैवाहिक जीवन पर क्या असर पड़ेगा, आइए जानते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए प्रेम संबंधी मामलों में ये समय मिश्रित रूप से फलदायी रहेगा। प्रियतम के साथ रिश्तों में कुछ अजीब सा एहसास होगा। आप में एकांत की भावना आएगी, जिसकी वजह से दूरी का एहसास होगा। आप खुलकर बातचीत करें, एक दूसरे को वक्त दें, जहां तक हो सके इस दौरान व्यर्थ के झगड़ों से बचें। मैरिड कपल्स के लिए ये समय थोड़ा सा मुश्किलों भरा रहेगा, क्योंकि सप्तम भाव में बुध और सूर्य की उपस्थिति होने से दाम्पत्य जीवन में परेशानियां बढ़ सकती हैं। किसी पुरानी बात पर झगड़ा होगा। कोर्ट कचहरी के मामले में भी आपकी उलझन बढ़ेगी। बात करें पारिवारिक जीवन की, तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए पारिवारिक दृष्टि से यह समय बहुत उत्तम रहेगा। दूसरे भाव के स्वामी बृहस्पति के मंगल के साथ पंचम भाव में होने से पारिवारिक जीवन में सुख शांति का माहौल रहेगा। एक दूसरे के प्रति सामंजस्य बढ़ेगा और प्रेम की भावना का उदय होगा। कई ऐसे दिन आएंगे जब पूरा परिवार एक साथ मिलकर बैठकर समय गुजारेगा। इस दौरान परिवार में खुशियों का आगमन होगा, मेहमानों का आगमन होगा। किसी करीबी दोस्त से झगड़ा होने की संभावना है। अगर कोई मामला कोर्ट कचहरी में है तो उसमें सुलह की संभावना दिख रही है। व्यर्थ के नए झगड़ों से दूर रहें और घर के युवा सदस्यों से लड़ाई करने से आप दूर रहें। बड़े बुजुर्ग आपके बर्ताव से खुश नजर आएंगे। माता पिता का स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। हालांकि चतुर्थ भाव में शनि ग्रह की स्थिति होने से भाई बहनों के लिए हल्की सी समस्या उत्पन्न हो सकती है। मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर जाएं और बंदरों को गुड़ और चना खिलाएं, आपके लिए बहुत लाभकारी रहेगा। तो दोस्तों, ऐसी ही और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद।